हेलो बच्चों, आज हम नदी कंधे पर यह प्रभु दयाल श्रीवास्तव जी की कविता देखेंगे। तो चलो सबसे पहले प्रभु दयाल श्रीवास्तव जी का परिचय करते हैं। उनका जन्म 4 अगस्त 1944 धर्मपुरा दमोह में हुआ। यह कहाँ है? तो मध्य प्रदेश में है। उनकी रचनाएं कौन सी है? बुंदेली लघु कथाएं, लोकगीत, दैनिक भास्कर, नवभारत में बालगीत आदि है। उनका परिचय, आप विगत दो शतकों से कहानी, कविताएं, व्यंग्य, लघु कथाएं, गजल आदि लिखते हैं। इस कविता में उन्होंने काल्पनिक प्रतीकों के द्वारा नदी के प्रति बाल मनोभावों को व्यक्त किया है। तो चलो नदी कंधे पर इस कविता में क्या है ये देखते हैं। अगर हमारे बस में होता नदी उठाकर घर ले आते, अपने घर के ठीक सामने उसको हम हर रोज बहाते, कूद कूद कर उछल उछल कर हम मित्रों के साथ नहाते, कभी तैरते कभी डूबते इतराते गाते मस्ताते। नदी आ गई चलो नहाने आमंत्रित सबको करवाते, सभी उपस्थित भद्रजनों का नदिया से परिचय करवाते। अगर हमारे मन में आता झटपट नदी पार कर जाते, खड़े खड़े उस पार नदी के मम्मी मम्मी हम चिल्लाते। शाम ढले फिर नदी उठाकर अपने कंधे पर रखवाते, लाए जहाँ से थे हम उसको, लाए जहाँ से थे हम उसको, जाकर उसे वहीं रख आते। देखिए, मुझे बताओ, आपको कभी-कभी ऐसे लगता है क्या मैं आसमान में उड़ सका तो, जैसे आसमान में पंछी उड़ते हैं उसी तरह अगर मैं उड़ सका तो, ऐसे आप कल्पना करो। वैसे ही अगर यह नदी कंधे पर हम ले आते तो क्या होता, यह यहाँ बताया है। देखिए, अगर हमारे बस में होता नदी उठाकर घर ले आते। देखिए, अगर हम ये नदी उठाकर हमारे घर ले आते तो क्या होता, अपने घर के सामने हम रोज नहाते, क्या करते, नहाते, इसे हर रोज बहाते, कूद कूद कर उछल उछल कर मित्रों के साथ बहुत मस्ती करते, आनंद लेते। देखिए, ये आप कल्पना कीजिए, हमारे घर के सामने नदी बह रही है। हम उस नदी में नहा रहे हैं, अपने दोस्तों के साथ, मित्रों के साथ कूद रहे हैं, उछल रहे हैं, बहुत मस्ती कर रहे हैं। देखिए, ऐसा सोचो, कैसे लगता है? बहुत आनंद मिलता है ना, खुशी मिलती है। तब हम क्या करते? कभी तैरते और कभी डूबते, गाना भी गाते और आनंद भी होकर क्या करते? बहुत ही मस्ती करते। नदी हमारे यहाँ नहाने आई है, इसके कारण सब लोगों को आमंत्रित करते। क्या करते? उपस्थित जो, जो भद्रजन हैं, लोग हैं, उन्हें आमंत्रित करते और इस नदिया से उनका परिचय करवाते। देखिए क्या क्या करते हम। अगर हमारे मन में आता, अगर हमारे मन में आता झटपट नदी पार कर जाते। हमें लगा हमें यह नदी पार करनी है तो हम झटपट यानी जल्दी से ये नदी पार कर सकते। बाद में क्या करते? खड़े खड़े उस पार नदी के, खड़े खड़े नदी के पार हम खड़े हैं तो क्या करते? मम्मी मम्मी ऐसी आवाज़ देते, चिल्लाते। जब शाम हुई तब क्या करते? इसे उठाकर, कैसे उठाकर? अपने कंधे पर उठाकर हम जहाँ से उसे उठाकर ले आए थे वही उसे रख देते। ऐसा होता तो कितना अच्छा होता ना, हम दिन भर खेलते ही रहते इस नदी के साथ। कितना मज़ा आता दोस्तों के साथ उछल कूद कर, मज़े लेकर। देखिए, ऐसी कल्पना यहाँ किए तो आई आपको ये नदी कंधे पर कविता समझ में? तो चलो अब आप ये पढ़ो और समझो। धन्यवाद।